हेलो सुटेट निर उसमा आप लोग का स्वागत है और आज की एक्टो शुरू करते उससे पहले दोस्तों आप लोगों को मेरी तरफ से रमजान की बहुत-बहुत मुबारक बाद और इंडिया के इंदर आज इंडिया में और बहुत जगाओं पर आज शाम के 7 बजे के बाद आज से जो रमजान शुरू हो जाएगा और तयारिया चालू है और कल से होगा पहला रोजा तो जैसे वीडियोस आपको मिल रहे थी वैसे ही वो आप लोगों को मिलते रहेगी और दोस्तों आज है मंडे इतनी गर्मा गर्म टेकनू से कि मैं आपसे हाँ पर क्या बताओं व इसके अंदर आपको inbuilt 5G का सपोर्ट मिलेगा मैं inbuilt 5G की बात कर रहा हूँ मतलब जो snapdragon 855 जो पिछले साल उन्हों ने अनौन्स केता है December में उसमें inbuilt सपोर्ट नहीं था उसमें आपको 5G ready processor मिलता है लेकिन externally उनको 5G modem लगवाना पड़ता था फोन में जैसे कि उनका खु नहीं मिलेगा तो वो जो space होगा वो खाली रहेगा तो company और कुछ लगा कि आपको extra दे सकती है जो बहुत ही अच्छी बात है और यह processor बहुत ही powerful होगा फिलाल कि इसका code name चल रहा है वो 8250 से जबकि 855 का चल रहा था वो 8150 से तो इससे भी यह पता चल रहा है कि 865 के नाम से आ सकता है देखते हैं यहां पर वैसे बात ही हो रही कि 2-2 version में आएगा 5G version, non 5G version क्या होगा लेकिन बहुत ही powerful होगा जो आपको इस साल के end में मिलेगा मैं ज़रू से आपको उसके बार में और जनकारी दे दूँगा तो यहां पर दोस्तो Avengers Endgame यह जब से मूवी लगी है मत Titanic अभी तीसरे नंबर पर हो गई है, मतलब 11 दिन में इसने 2.188 billion dollar कमाया है, मतलब 15,000 crore, सिर्फ 11 दिन के अंदर जो बहुत ही बड़ी बात है में globally यहां पर बात कर रहा हो, हाला कि Avatar जो है वो कुछ 47 days लगा तो उसको इतना पैसा कमाने के लिए लेकिन वो अभी भी highest grossing film मा आनी जाती है, जबकि यह second number पर है, इसने Titanic को भी पीछे छोड़ दिया, पता नहीं कितने दिन में और यह number one position पर आजेगी, मैंने खुद भी देख के आया, मुझे काफी मजा आया, सब specially end वाला scene था, वो no spoilers, sorry तो सैमसंग के तर से वैसे काफी interesting खबर आ रही है, और यह official खबर है, जी हाँ, सैमसंग के display के R&D group के जो president है, उन्होंने इस चीस को confirm करकि यह बता है, कि सैमसंग यहाँ पर एक ऐसे phone पर काम कर रहा है, कि ऐसे technology पर काम कर रहा है, जिसमें आपको in display camera मिलेगा, in display camera, यानि कि selfie के लिए आपको in display camera मिलेगा, मतलब ना आपको notch के जरीये मिलेगा, ना आपको pop-out camera मिलेगा, ना आपको punch hold द्वारा मिलेगा, in display होगा, जिसमें आपका display का experience भी खराब नहीं होगा, उस जगा पर particular आपको camera भी देखने को मिलेगा, तो जब आप open करेंगे, तो वहाँ से आ light जलती है, जब आप phone चालू करते थे, तो कहीं भी दिखता नहीं है, तो वैसी technology होगी, जो in display होगा, और ये camera आपको वहाँ पर provide करेगे, कितना जल्दी लेके आता है, वैसे essential PS2 भी एक ऐसा phone आने वाला है, वो आता है, पहले, Samsung पर ले आता है, कौन आता है, ये तो हमें व पता है, कि OnePlus 7 series की जो phones होंगे, उनमें आपको UFS 3.0 का support मिलेगा, storage का, और ये एकदम latest है, और ये बहुत ज्यादा fast है, मतलब read-write की storage की जो speed होगी, उसकी अलावा ये काफी power efficiency भी होता है, और जो app open close करते है, इसलिए बार-बार वो लोग जो advertisement दे रहेता है, ये बहुत ही fast ह वो इस reason से fast है कि आपको उसमें UFS 3.0 का support मिलेगा, जो बहुत अच्छी बात है, उसकी अलावा यहाँ पर OnePlus ने खुद officially confirmed किया कि OnePlus 7 Pro में आपको HDR 10 Plus के display का support मिलेगा, ये इसमें up to 4000 nits brightness मिलेगी, actually में एक smart TV जैसा होता ना, कुछ वैसी quality का आपको यहाँ पर display मिलेगा, लेकि कोई नई बात नहीं है, Samsung S10 और S10 Plus में आपको अलोड़ी HDR 10 Plus के display का support मिलता है, और यहाँ पर Asian अगरवाल ने हमें ये बता दिया, कि 6.67 इंच के आपको ये display मिलेगी QHD Plus की, जो उनने खुद tweet करके हमें बता है तो इसकी display की size भी हमें Asian अगरवाल दुआरा पता चल रही है, जब देखते हैं दोस्तों क्या खास होता इसके अलवा, क्या price होती है, कितना महंगा ये phone होता है, ये तो 14 तरीकों हम इसके बारे में पता चलेगा, तो यहाँ पर दोस्तों, finally, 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 मैंने जैसे कि आपको अपने टेकमूस में पहले बताया था कि possibility ये है कि 15 में को ये Realme के X वाला smartphone जो वो launch होगा, तो ऐसे हुआ, officially, यहाँ पर Realme का जो वाइबो का जो page है, वहाँ पर उन्हें ने confirm कर दिया कि हम यहाँ पर Realme X को 15 में को ये जो वो launch करने वाला है, चाइना के अंदर, अब यहाँ पर उन्होंने एक नया poster share किया, आप देखेंगे, एक street है चाइना क जहाँ पर left में अगर आप देखेंगे, येलो कलर पर उपर जिखेंगे, लिका है Realme X, और उसके नीचे date लिकी है, वो है 15 में की, तो 15 में को Realme X होगा, launch नाम भी confirmed हो गया है, चाइना के अंदर, और 7 में क्या पता Realme X Youth Edition, या फिर Realme X Lite launch होगा, और वो जो second वाला जो phone होगा वो Realme 3 Pro होगा, जो हमें इंडिया में देखने को मिल रहा है, वहाँ पर कुछ और नाम से जाएगा, लेकिन जो Realme X से वहाँ पर launch होने के बाद, कुछ टाइम में हमें इंडिया में भी देखने को मिलेगा, जो बहुत ही interesting होगा, देखते हैं दोस्तों, मैं जाने वाला जी हाँ, क्योंकि पहली कपर यहाँ पर Xiaomi की तरफ से यह आ रही कि, यहाँ पर Xiaomi का जो Mi A3 और Mi A3 Lite है, यह इंडिया में हमें बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा, मतलब हमने जितना जादा सोचा था, उससे भी जल्दी आ सकता है, मतलब जून के महिने में, यहाँ फिर शा Xiaomi का कौन सा फोने, वैसे वो तो ऐसा बोट है कि Snapdragon 710 या 712 हो सकता है, लेकिन इस मामले में वो थोड़ी से रॉंग है, क्योंकि मनु कुमारे जैन ने खुद बताया था, कि Snapdragon 700 series का प्रोसेसर जो होगा, वो कुछ हफते पहले लांच हो आता, और वो था Snapdragon 730, तो जो Mi A3 आएग पर दोस्तो, Xiaomi का एक नया flagship smartphone जो वो आने वाला है, जो की code name के साथ में घूम रहा है, और वो है Xiaomi Hercules, जी हाँ, और यह भी यहाँ पर XD के developers, Michelle Rehman ने हम से शेर किया है, Twitter के उपर जहां पर आप देखिए, specs उन्होंने बताईए, कि इसमें आपको Snapdragon 855 मिलेगा, NFC का support मिलेगा, आपको यहाँ पर wireless charging मिलेगी, अंडर इस पर finger print scanner होगा, triple camera होगा, और एक आपको single selfie camera मिलेगा, अब यह दोस्तो, actually में मुझे ऐसा लग रहा है कि यह Xiaomi का Mi Mix 4 होगा, जो काफी match कर रहा है specs के साथ में, क्योंकि Xiaomi का obviously जो flagship phone आएगा, वो Mi Mix 4 होगा, जो पहले भी Xiaomi ने poster में हम से आपको क्या लग रहा है, आपको क्या लग रहा है, यह कौन सा phone हो सकता है, आप मुझे जरू से निचे comment करके बता सकते हैं, और यहाँ पर Xiaomi के जो आज की सबसे बड़ी ख़बर यह निकल कर आ रही है, जो Redmi का flagship smartphone होगा, फिलाल के लिए हमें इसका नाम नहीं पता है, क्योंक के अंदर, मतलब Redmi K20 Pro, तो अजीब लग रहा है, लेकिन specs देखेंगे काफी दमदार है, Snapdragon 855 आपको देख रहा है, आपको triple camera देख रहा है, 48MP के साथ में, और 20MP की एक selfie मिलेगी, जहाँ पर दिखा जार है कि वो pop-out camera के जरी आपको मिलेगा, उसके अलावा यहाँ पर आप द निकल कर आई है, जो काफी real लग रहा है, लेकिन एक और picture निकल कर आई है, आप देखेंगे, अलग-अलग model number के साथ में, K20 Pro, P20 Pro और X20 Pro, सब में एक जैसा को specs दिखाई दे रहा है, तो यह मुझे यकीन नहीं हो रहा है, यह शायद से किसी ने Photoshop किया है, तो उसमें से नाम क एक और ख़वर आ रही है, और यह मैं ख़वर आपको देखें रहूँगा, चाहे कुछ भी हो जाया, मतलब मार्केटिंग के लिए कंपणी क्या-क्या करती है, वो देखो, अभी Xiaomi के यॉरोप की टीम है, उन्होंने यहाँ पर space के अंदर Xiaomi के Redmi Note 7 को भेजा, जी हाँ, Redmi Note 7 यह इंडिया वाला नहीं, यह चाइना वाला है, जिसमें 48 मेगापिसल वाला आपको कैमरा मिलता है, मतलब 33,000 मीटर हाइट पर वो उपर गया था, मतलब और उसमें एक हाइडरोजन बलून में उन्होंने इसको लगा कर भेजा, उपर माइनेस 60 डिगरी चल रहा था, और आपको बता है कि यूटूब यहाँ पर ऐसा बताया जा रहे है कि गूगल के बाद वो वर्ल्ड का सेकंड लार्जिश सर्च इंजिन है, मतलब गूगल तो सर्च इंजिन ही, लेकिन यूटूब पर जाके जो लोग सर्च करते ना, वो उसके बाद सबसे ज्यादा होता है, ऐसा यहाँ पर जो बताया जा रहा है, तो आज के रेंडूस ये बेगता मुती ही मित करता है, आपको आज के रेंडूस पसना है कि अगर आपको पसना तो जबरूस इस वीडिटीक करिए, मैसे आपनों के लिए डेली टेंडूस घाता होनोंगा, आपनोंको ऐसे ही कर दो ताल एली